देव लक्षमी ने पूछा कि देव आपके मुस्कुरा रहे हैं तो भगवान नरायन ने कहा कि ऐसा है कि कुछ मेरे जो धनी भक्त हैं वो मेरी पूचा में इतना धन खर्चा कर रहे हैं मुझे प्रसंद करने के लिए पहुत कुछ कर रहे हैं मेरे लिए तरह बेतरा के मेरे लिए रूए जवा रहात मेरे लिए हर संसाथ जो है वो ला रहे हैं उपलब्द कर रहे हैं मुझे तरह बेतरा के भोग लगा रहे हैं लेकिन तो माह लक्षमी ने पूचा की तो प्रभू इसले आप अच्छा इसले आप इतने खुश है तो भगवार ने कहा कि नहीं भक्त आपने उन्हें जो दिया है वह आपको खुश करने में लगा रहे हैं तो किस बात के लिए आप खुश है तो भगवान ने कहा कि प्रिये मेरा एक भक्त अती प्रभावी मानस फूजन कर रहा है मेरे अन्यभक्त भक्त से जो हैं सब उच्छ साथनों से सामगरियों से मेरी अर्शना करते हैं लेकिन उनका मन भटकता रहता है तो हाँ जी नमसे सभी को कैसे हैं असब मैं नीती एक वाफिस सागत करती हूं आपके अपने शानल स्टोरी विन नीती में और आशा करती हूं कि आप सब जहां होंगे स्रस्स होंगे स्रक्षित होंगे और अपने पईबारों के साथ सुखमे और खुशाल जीवन जो है वो बृभान को प्रसंड करता है आई सुनते हैं और जानते हैं इस निर्धन नीती के सा तो कहते हैं कि एक बार की बात है कि निर्धन ब्रामर अपेति महान भक्त था ब्रामर जो था निर्धन तो था लेकिन भक्त जो था वो बहुत महान था वह मंदिर की पूजा में बहुत शांदार सेवा पेश करना चाहता था लेकिन उसके पास धन नहीं था कहते हैं कि एक दिन की बात है वह भागवत पार्ट में बैठा हुआ था और उसने सुना कि नारायन मन में भी पूझे जा सकते हैं अब क्या था जब उसे इस बात का भई पहले तो बड़ा परिशान था कि मैं भगवान की सेवा में बहुत अच्छी सेवा करना चाहता हूं लेकिन में पास धन नहीं वो लोगों को देखता था कि कोई पीला वस्तर लाकर चाहा रहे हैं भगवान को तरह तरह के भोग दे रहे लेकिन वह सोचता था कि मेरे पास अब इस सब चीज हाई नहीं तो मैं भगवान में से खुशी कैसे होंगे तो लेकिन जब भागवत बात में युक दिन भागवत सुना था तो उसने भाई सुना वहां पर पंड़ी चिंदे बताया कि हम जो भगवान को है वह भगवान को अपने अंतर मन में भी पूज सकते हैं गाना है ना वो दिल में बसाकर तेरी मूर्थी उतारू में गिरधर तेरी आर्थी तो बस उसने इस अफसर का लाब उठाया अब क्योंकि वह एक लंबे समय से सोच रहा था कि कैसे बहुत शान से नारायन की पूजा करो तो आज उसक अब भगवान की पूजा अपने मन में भीतर नारायन की पूजा कर सकते हैं तो गुदावरी नदीम इस्तान करने के बाद वह एक पेड के नीचे बैठ गया अपने मन के भीतर में बहुत खूसर सिंगहासन का निमान कर रहा था गहनों के साथ लदी और सिंगहासन पर भगवान का गंगा यमना कोदावरी नर्मदा कावेरी नदी के चल के साथ अभिशेक कर रहा था बहुत अच्छी तरह से भगवान का शिंगार कर रहा था और फोन माला के साथ पूजा कर रहा था बहुत अच्छी तरह से भोजन पका रहा था और मीठे चावल पका रहा था वे परखना चाहता था किया वे बहुत करम थे तो उसे भोजन में अपने उंगली डाली और उसकी उंगली चल गई तब उसका ध्यान तूटा क्योंकि वहां कुछ भी नहीं था खेवल अपने मन के वीतर वे सब कुछ कर रहा था लेकिन उसने अपने उंगली जली हुई देख कि तवच्चा किद रहा गया और इधर वेकुंड में नहरण मुस्कुरा रहे थे देवी लक्षमी ने पूछा कि देव आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं तोनों ने कहा कि मेरा एक भक्त जो है अतियप्रभावी मानस पूचन कर रहा है मेरे अन्य अधनिक भक्त सब उच्छ स अधनों से सामगरियों से मेरी अर्शना करते हैं लेकिन उनका मन भठकता रहता है इसमरपित भक्त का वास वेकुंड में होना ही चाहिए आधा मेरे दूतों को तुरंद भेजो उसे वेकुंड लाने का उनको कहो कि वेकुंड लेकर आए तो कहते हैं कि भक्तियों इतना जहां देखे सच्छे मंसे वही राम है तो इस कथा और इस कहानी से हमें यही सिख्षा मिलती है कि भगवान को धूनने के लिए खामें किसी तिखावे किसी अडंबर की जिरूरत नहीं है दन की जिरूरत नहीं है यत अधा शक्तिता बक्ति अगर आपके पास सन है तो भगवा इसके लिए कर दिए आगी आप सबक्रिया के साथ कि मिलते हैं नहीं कहानी में नहीं कता की साथ क助क्र सबक्राइब